Hello दोस्तों, कैसे हो आप सब? स्वस्थ स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ये देखिए मुंबई स्टाइल। मुंबई गए और बड़ा पाव नहीं खाए, वैसे ही ये मुंबई का बहुत ही फेमस रेसिपी है बड़ा पाव, जो बहुत ही ईजिली और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। साथ में हम इसकी एक लाल चटनी बनाए हैं जो मुंबई में ख़ास तौर पे ख़ास तौर पे बड़ा पाव के साथ देते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे लिए, सबसे पहले ही यहाँ हम बड़ा बनाने जा रहे हैं। तो बड़ा बनाने के लिए हम मसाला तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ हम साबुत धनिया लिए हैं एक चम्मच और एक छोटे चम्मच यहाँ हम साबुत जीरा लिए हैं। उसके यहाँ, उसके बाद यहाँ हम तीन से चार काली मिर्च लिए हैं। दो इंच हम यहाँ अदरक के टुकड़े लिए हैं और एक हम हरी मिर्च लिए हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तो और भी ज़्यादा ले सकते हैं। दो यहाँ हम लहसुन की कलियाँ लिए हैं। उसके बाद यहाँ हम हरी धनिया ले लिए हैं, धनिया पत्ता। थोड़ा सा हम इसमें पानी डाल के इसको ग्राइंड कर लेंगे, एकदम मतलब दरदरा ही करेंगे। और ये मसाला बहुत ही मतलब आप जब इसको ग्राइंड करोगे ना तो इतनी अच्छी खुशबू आएगी कि क्या ही बताए। यहाँ हम पैन में ज़्यादा नहीं, हम एक चम्मच, एक बड़े चम्मच सरसों तेल लिए हैं। उसमें अजवाइन डाल देते हैं हम। अजवाइन का फ्लेवर बहुत ही मस्त आता है। तो साथ में जो ये हम पेस्ट बना के रखे थे ग्राइंड करके मसाले, वो हम डाल देंगे। ये देखिए, और ये मसाले, इन मसालों का बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है, तो आप ज़रूर ऐसे बनाइए। तो ये देखिए, और बिल्कुल ऐसे ही बनाते हैं बड़ा पाव। बड़ा पाव का मसाला ऐसे ही होता है। तो इसको हम अच्छे से भून लेंगे जब तक ये पानी ना सूख जाए, मतलब सूख जाए, उतना ही हमें भूनना है जितना कि ये पानी सूख जाए, ताकि हमारा पानी भी सूख जाए और मसाला भी अच्छे से भून जाए, सारी चीज़ों का फ्लेवर अच्छे से आ जाए। ये देखिए, तो बिल्कुल अच्छे से हम इसको भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक मतलब पानी ना सूख जाए। ये हम पहले भी बता चुके हैं। यहाँ देखिए हमारा पानी सूख गया है, बिल्कुल अच्छे से हमारा मसाला तैयार है। जब ये आप भूनोगे तो पूरी मतलब किचन में खुशबू फैलेगी इसकी। उसके बाद यहाँ हम तीन बड़े साइज़ के आलू पहले से ही उबाल के रखे थे। हम नमक डाल देंगे आलू के हिसाब से। ये देखिए, और यहाँ हम बड़े पाव के लिए बड़ा बना रहे हैं, तो ये बड़ा बनाने के लिए मतलब उसका ये स्टफ़ ही तैयार कर रही है। देखिए, तो इसको हम अच्छे से मसल के बढ़िया से चोखा बना लेंगे इसका।
ये देखिए, पता है पता है आलू हम मतलब दो घंटा पहले ही उबाल लिए थे, इसलिए थोड़ा सा हार्ड हो गया था। उबाल के छील के रखे थे, टाइम नहीं मिला, बाबू रो रहे थे इसलिए। यहाँ देखिए हम बढ़िया से मसल दिए हैं और यहाँ हमारा चोखा तैयार है। जब अच्छे से ये ठंडा हो जाए, ठंडे होने के लिए छोड़ देंगे, जब ये हमारा ये अच्छे से ठंडा हो जाए तो इसके छोटे छोटे ऐसे बॉल बना लेंगे। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही चिकना चिकना बॉल बन जाएगा, बहुत ही ईजिली, बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो यहाँ हम तीन बना लेते हैं बॉल, क्योंकि हम दोपहर के टाइम बना रहे थे तो हम ज़्यादा नहीं बना रहे थे, तीन ही बना रहे थे। ये बचे हुए पाव हैं जिसमें हम पाव भाजी जो बनाए थे उसके बचे हुए ये पाव थे, तो सोचे कि बड़ा पाव बना लेते हैं। तो यहाँ हम तीन बना रहे हैं बड़ा पाव। ये देखिए अगर आप ज़्यादा बना रहे हो तो तो भी बढ़िया है। ये देखिए तो यहाँ हम छोटे छोटे बॉल बना लेंगे। यहाँ हमारे बॉल तैयार हैं। तो चलिए अब चलते हैं। बड़े के लिए तो बॉल तैयार है। उसके बाद यहाँ हम चटनी बना बना लेते हैं जो बड़ा बड़े पाव में देते हैं ख़ास तौर पे मुंबई में। तो सबसे पहले यहाँ मूंगफली लिए, भुना हुआ मूंगफली, दो हम लहसुन ले लिए, लहसुन की कलियाँ। उसके बाद यहाँ हम एक बड़े चम्मच नारियल का बुरादा ले लिए हैं, आधी छोटी चम्मच हम सादा नमक लिए हैं, आधी छोटी चम्मच काला नमक लिए हैं और एक छोटी चम्मच यहाँ हम लाल मिर्च लिए हैं। अगर आप चाहें तो लाल मिर्च की क्वांटिटी आप बढ़ा सकते हो, क्योंकि इसको लाल चटनी बोला जाता है। वैसे हमें तीखा ज़्यादा पसंद नहीं है, इसलिए हम कम लिए हैं लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए तीखी चटपटी लाल मिर्च तैयार है, <laughs> लाल चटनी तैयार है जो बड़े पाव के साथ देते हैं। तो ये देखिए, उसके बाद यहाँ हम बड़ा बनाने के लिए बेसन ले लेते हैं। तो यहाँ हम आधा कप बेसन लिए हैं, आधी छोटी चम्मच हल्दी ले लेते हैं, आधी छोटी चम्मच हम धनिया जीरा का पाउडर लेते ले लेते हैं। अगर आप चाहें तो लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं, लेकिन हम नहीं डाले हैं। यहाँ हम आधी छोटी चम्मच नमक डाल देते हैं इसके अनुसार, और आधी छोटी चम्मच यहाँ हम सोडा डाल देते हैं, जिससे हमारा बड़ा बहुत ही सॉफ्ट और फुला फुला बनेगा। हम पानी डाल के इसका घोल तैयार कर लेते हैं। ये देखिए इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, थोड़ा थोड़ा हम पानी डाल के इसका घोल तैयार कर लेते हैं। अब पतला घोल हमें तैयार नहीं करना है, थोड़ा सा थिक रखना है। नॉर्मली जो हम पकौड़े के लिए बनाते हैं उससे थोड़ा सा थिक रखना है, ज़्यादा पतला घोल नहीं बनाना है हमें। यहाँ देखिए हमारा घोल बिल्कुल ऐसे ही रहना चाहिए। ये देखिए इतना ही थिक। तो यहाँ हमारा घोल तैयार है। अब चलिए चलते हैं, तल लेते हैं बड़ा। तो यहाँ हम कढ़ाई बैठा दिए हैं। कढ़ाई में हम डाल देते हैं सरसों का तेल। ज़्यादा हम नहीं बना रहे हैं इसलिए हम थोड़ा सा ही तेल डाल रहे हैं। ये देखिए तो यह लगभग तीन बड़े चम्मच होगा सरसों का तेल। और यहाँ हमारा घोल जो तैयार है वो भी अच्छे से फूल गया है। इसमें सोडा डाले थे इसलिए ज़्यादा लेट मतलब लेट ना करें। सोडा डालने के बाद तुरंत ही आप तल लीजिए। तो इसलिए हम चटनी बनाने के बाद ही तुरंत ये बनाएं, उसके बाद हम तल लेते हैं। ऐसे ही चम्मच से हम डिप कर लेंगे और आसानी से तेल हमारा बिल्कुल अच्छे से गर्म है उसमें हम डाल देंगे, क्योंकि आलू तो पहले से ही पका हुआ है, बस बेसन पकाना है, इसलिए आप एकदम गरम गरम तेल में डालिए। ऐसे ही चम्मच की सहायता से डाल सकते हो, हाथ से भी डाल सकते हो, जैसे आप कंफर्टेबल हैं वैसे डाल सकते हैं। तो ये हमारे बड़े देखिए नीचे से कितने अच्छे से फूल रहे हैं, बिल्कुल बहुत ही बढ़िया से। और जब ये अच्छे से नीचे से पक जाए तो हम इजीली इसे पलट देंगे। ये देखिए थोड़ा सा ये चिपक गया, पता है एक हाथ से हम कर रहे थे इसलिए। और इसको अलट पलट के बढ़िया से पका लेंगे। जो ये छोटे छोटे टुकड़े हैं जो बेसन के तेल में, उसको भी हम निकाल लेंगे, क्योंकि ये तेल को गंदा कर देते हैं, तो मतलब बढ़िया रहता है। इसको निकाल लेंगे, जब हम बड़ा निकालेंगे तो उसको भी साथ में निकाल लेंगे। तो यहाँ हम अलट पलट के बड़े को पका लेते हैं। और ये देखिए कितना टेस्टी, कितना अच्छा लग रहा है। आप ऐसे भी खा सकते हो पकौड़े। <laughs> ये देखिए, क्योंकि यहाँ हम बड़ा पाव बना रहे हैं तो ये बड़ा ज़रूरी होता है उसमें, तो उसमें ऐसे ही बनते हैं गोल गोल, तो हम बना लेते हैं। ये जो टुकड़े हैं बेसन के वो भी हम निकालेंगे ताकि हमारा तेल अच्छे से साफ़ हो जाए। ये देखिए हमारे बड़े तैयार है और बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुए थे। ये देखिए, आप ज़रूर ट्राई करिएगा अगर आपके पास भी बचे हुए पाव है तो। <laughs> और जो बेसन बचे थे हमारे ज़्यादा, हम थोड़ा सा ज़्यादा घोल दिए थे, तो उसमें हम आलू के पकौड़े तल लेते हैं। अगर आप चाहें तो किसी भी चीज़ के पकौड़े इसमें तल सकते हो, आलू, बैंगन, टमाटर, किसी भी चीज़ का। तो यहाँ हम तल लेते हैं। वैसे ही मतलब ज़्यादा बेसन होने की वजह से हम तल लिए थे। उसके बाद ये भी बहुत ज़रूरी होता है, पाँच यहाँ हरी मिर्च है जिसको हम बीच से कट लगा दिए थे। और ये देखिए इसको गरम गरम तेल में दो मिनट के लिए बस फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं। और ये ध्यान रखिएगा कि मिर्च डालने के बाद आप <laughs> कढ़ाई के पास मत रहना, क्योंकि ये बहुत मतलब इसका बीज चटकता है तो आँख नाक में पड़ सकता है, तो आप छींटे पड़ सकते हैं, जल सकते हैं, इसलिए बहुत ध्यान से आप डालिएगा और तुरंत दो मिनट बाद आप निकाल लीजिएगा, ध्यान से ही, बहुत ध्यान से, केयरफुल। यहाँ हमारे पकौड़े भी तैयार हो गए और यहाँ बड़े और मिर्च तैयार है। तो मिर्च पे हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि इसका तीखापन थोड़ा सा कम हो जाए और इसको अच्छे से मिला लेंगे।
तो यहाँ हमारा पाव भी तैयार है। ये देखिए पाव है, इसको हम चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं या फिर हाथों से भी ऐसे तोड़ सकते हैं, बहुत ईजिली टूट जाता है। तो जैसे आप कंफर्टेबल हो। तो चलिए चलते हैं, हम बड़ा पाव बना लेते हैं। तो यहाँ हमारा पाव भी है, साथ में यहाँ हरी मिर्च और बड़ा भी है जो हम पहले से बना के रखे थे। और ये तीखी चटपटी सी लाल चटनी जो बहुत ही ज़रूरी है इसमें, और इसी से मतलब इसका टेस्ट आता है, तो आप ज़रूर बनाइएगा। ये चटनी को स्किप मत करिएगा, ये बहुत ही मतलब ज़रूरी होता है। आप चाहें तो इसको पाव को ऐसे हाथों से भी बीच से तोड़ सकते हैं या फिर चाकू से भी ऐसे कट लगा सकते हैं। और इसको पूरा नहीं काटना है, थोड़ा सा ज्वाइंट रखना है। ये देखिए। उसके बाद क्या करेंगे कि इसमें हम एक छोटी चम्मच एकदम मतलब छोटे चम्मच से भर के इसमें चटनी ऐड करेंगे, इसे लगा लेंगे। ये चटनी आप ज़रूर मतलब अच्छे से डालिएगा क्योंकि इस चटनी से ही स्वाद आता है। उसमें हम बड़ा डाल देते हैं, बड़ा हमारा थोड़ा सा बड़ा बन गया था, तो आप अपने हिसाब से मतलब बना सकते हो। जो ये मिर्च हम तल के रखे थे इसकी डंठल ऐसे तोड़ देंगे और बीच में ऐसे रख देंगे, ऐसे बिल्कुल ऐसे ही। और ये हमारा तीखा चटपटा सा बड़ा पाव तैयार है, बिल्कुल ऐसे ही। और ये दो दो हैं, इसको भी बना लेते हैं। ये देखिए चटनी इसकी जान है, तो आप ज़रूर चटनी बनाइएगा। नॉर्मली चटनी गीली होती है, लेकिन ये वाली जो बड़ा पाव के साथ चटनी होता है वो सूखा होता है, बिल्कुल ऐसे ही। तो आप ज़रूर चटनी ज़रूर बनाइएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। ये देखिए दूसरा भी हमारा तैयार है। तो यहाँ हमारा तीनों बड़ा पाव तैयार है और ये बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुए थे। साथ में हम चटनी लगा देते हैं और ये तीखा चटपटा सा जो हम मिर्च रखे हैं वो रख देते हैं। ये देखिए हरी हरी मिर्च। और यहाँ हमारा मुंबई स्टाइल बहुत ही टेस्टी बड़ा पाव तैयार है। तो आप ज़रूर ऐसे बनाइए, तीखी चट तीखी चटपटी चटनी और मिर्च, तो आप ज़रूर ऐसे बनाइएगा और खाइएगा। तो ये मुंबई की बहुत ही ख़ास रेसिपी है बड़ा पाव, तो आप ज़रूर ट्राई करिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। ये देखिए, तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और ये बड़ा पाव मेरे स्टाइल से ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही।